करे कि我ं कि I go कि था है अबımız ने क contemporchange कि अवाइद वब्ल के शुर्ट वीडियों में आपको बताएंगे क्या व ड्रोप सिपिंग कैसे कर सकते वैसे दोस्तों drop shipping करने के आपको पैसे देने पड़ते हैं लेकिन आज हम आपको बताएंगे आप फरी में drop shipping कैसे कर सकते हैं जो वर्ड में number one website drop shipping के लिए दोस्तों वह है Shopify दोस्तों Shopify पर अगर आप drop shipping करना चाहते हैं तो आपको इसके लिए पैसे देने पड़ते हैं अब सबसे पहला question है कि drop shipping होती क्या है drop shipping होती है दोस्तों कि आपके पास sale करने के लिए कोई भी material नहीं है लेकिन फिर भी आप कुछ ना कुछ item sale कर रहे हो sale कैसे कर रहे हो suppose करो आपके share में आपके आसपास कोई gift की दुकान है आपने उस दुकान वाले से बात करी कि वाई साब मैं आपको order लाके दूँगा और जब भी मैं आपको order दूँगा ठीक है तो मैं आपको उस माल के इतने रुपे दूँगा और plus में मेरा commission होगा ठीक है वो माल deliver आपने करना है मेरे दिवारे दिए गए address पे तो जो दुकान दारा इस बात प्यागिरी हो जाता है और आपके दिए गए address पे वो माल को deliver करता है आप उसको payment करते हो और customer से payment लेते हो तो जब आप customer से payment लेते हो अब इस situation में क्या होता है कि आपके पास कोई भी material नहीं है, आपके पास कोई भी product नहीं है, sale करने के लिए, आपके पास कुछ भी आपके warehouse में, आपके घर पे, आपके दुकान पे कुछ भी रखा हुआ नहीं है, लेकिन फिर भी आपने customer को माल दे दिया, वो दिया कैसे वो drop shipping के थुरू दिया है, इसमें आपका जो brokerage charge है, जो commission है, वो आपने customer से ले लिया, और दुकानदार को जो उसकी किमत थी product की, वो दुकानदार को दे दिया, simple बासा में होती है, drop shipping, अब online drop shipping करने के लिए काफी सारे तरीके हैं, काफी सारे method हैं, ठीक है, तो एक website है Shopify, ये drop shipping प से स्टार्ट हो जाता है, इसमें GST वगहरा अलग से add होएंगी, तो ये लगबग 2000-22 रुपए के बीच में आ जाता है, तो दूसरा इनका plan है, जो 7447 रुपए का है, तीसरा जो advance plan है, वो 30,000 रुपए पर मन्त का, यहां लिगा, पर मन्त MO, तो ये काफी costly हो जाता है, जो न इस्टाग्राम पर drop shipping करने के लिए सबसे पहले तो आपने बनाना है अपना page, जैसे ये इनोंने एक Rose Beauty Parler के नाम से एक page है, ये page बना हुआ है, ठीक है, तो ये drop shipping नहीं करते है, मैं एक example के लिए बता रहूँ कि इनोंने अपना page बना रखा है, अब दूसरा क्या है, दूसर प्रिंटिंग का बिजनिस शुरू करना चाते है, उसको drop ship करवाना चाते है, तो आपके सहर में, आपके गाउं में, लोकल में, आसपास में, जो भी बन्दा टीशेट प्रिंटिंग का काम करता, आपने उससे मिलना है, और उसको ये पूरी स्टोरी बतानी है, कि भई, मैं इस ऐसे आपको order लाके दूँगा, और आपने जो मैं design आपको दूँगा, वो आपने print करके मुझे देना है, और दिये गए address पे deliver करना है, ठीक है, वो आपके जो order आप दोगे, उसको आपके दिये गए address पे deliver करेगा, और आप अपना commission रखके, बाकी पैसे, उस दुकान दा या जो भी है बंदा उसको आप दे दोगे, ठीक है, तो पहला तो है यह जो t-shirt printing का, यह भी काफी trending में चला हुआ, आजकल जो कास्टिजम वाले t-shirt हैं, या religion वाले t-shirt हैं, इसके लावा political जो होते हैं बंदे उनके लिए t-shirt होती हैं, तो वो काफी सारे ज्यादा चली मिस्टर लेफ्ट के लिए, बच्चों के लिए होगे, काफी सारे आजकल चले हुए हैं, तो यह t-shirt printing का भी विजनेस काफी अचान और इसको आप फरी में ही कर सकते हैं, बिल्कुल, आपने सिर्फ इंस्टाग्राम पे एक पेज बनाना है, और उस पेज बे अपने हुआ है, हाइलाइट में, ठीक है, इसने एडवांस दे रखा है, वट्सप दे रखा है, बना वट्सप नंबर हो गया, दूसरा जैसे एक यह लड़की है, कोई यह इरिंग क्लेक्शन है, इसका, यह इसने देखो, काफी सारे इरिंग की फोटो डाल रखी हैं, तो जैसे इ चाहे तो खुद भी रख सकते हैं, इन्वेंटरी लेकिन ड्रोप सेपिंग हैं, आपको इन्वेंटरी रखने की जरूरत है नहीं, दूसरा यह है, गिफ्ट गैलरी, जैसे आपके असपास भी गिफ्ट की दुकान है, आप उनसे बात कर सकते हैं, यह वैसे कस्टम गिफ्ट लेकिन आप किसी भी गिफ्ट वाले से बात कर सकते हैं, जैसे टैडी वियर होगे, डाल दिया अपने अपने इस्टाग्राम पेज पे, बोलेट होगे, काफी अच्छे-चे डिजाइन डले होएं, यह होगया, गले में डालने का, जैसे की रिंग बगैरा होगे, यह हाल्ट वाली से बाड़ा होगया, तो यह काफी सारे इन्होंने गिफ्ट आइटम डाल रखे हैं, तो जिनको आप ड्रोप सिपिंग करवा सकते हैं, और वो भी बिल्कुल फ्री में, दोस्तों आपको हमारी वीडियो कहाई से लगे हैं, कमेंट करके ज़रूर बताएं, और चैनल को सुब्सक्राइब जरूर करें, थैंक यू